क्या आप जानते हैं कि आपको do, does और did का use कैसे करना है? या आप इनका use करते टाइम कंफ्यूज हो जाते हैं। सो don't worry, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको do, does और did का use कब, कहाँ और कैसे करना है। और एंड में मैं लूंगी आपका एक टेस्ट ये जानने के लिए कि आपको कितना समझ में आया। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के बगल में एक बेल बटन होता है उसे प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुंच जाए। तो बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's start. आज हम सीखेंगे बेसिक वर्ब do के बारे में। जब हम प्रेजेंट टेंस की बात करते हैं तब हम do और does का use करते हैं, और जब हम पास्ट टेंस की बात करते हैं तब हम did का use करते हैं। तो चलिए पहले सीखते हैं do और does का use। जब मैं अपनी बात करूंगी तब मैं कहूंगी I do. Example के लिए मैं अपना काम करती हूँ, यानी I do my work. जब मैं हमारी बात करूं या किसी और को अपने साथ में लेके बात करूं तब मैं we का use करूंगी और we के साथ भी do का use होगा। एग्जाम्पल के लिए हम बहुत काम करते हैं, we do a lot of work. जब मैं आपकी बात करूं तब मैं you का use करूंगी और you के साथ भी do का use होगा। एग्जाम्पल के लिए तुम अपना काम करो, you do your work. जब मैं ग्रुप ऑफ पीपल की बात करूंगी तब मैं दे का use करूंगी और दे के साथ भी do का use होगा। एग्जाम्पल के लिए वे कुछ भी काम नहीं करते, they do nothing at all. देखिए पॉजिटिव सेंटेंसेस में आई, वी, यू और दे के साथ do का use होता है, यानी चाहे मैं अपनी बात करूं या मैं हमारी बात करूं या मैं आपकी बात करूं या मैं उनकी बात करूं, इन सब के साथ do का use होगा। नेगेटिव सेंटेंसेस में आई, वी, यू और दे के साथ do not का use होता है और do not की शॉर्ट फॉर्म होती है don't. Example के लिए मैं वहां नहीं जाता, I do not go there या I don't go there. तुम्हारे पास कार नहीं है, you don't have a car. हम उसे पसंद नहीं करते, we don't like him. उनके पास डॉग नहीं है, they don't have a dog. तो यहाँ पे जितने भी नेगेटिव सेंटेंसेस हैं आई, वी, यू और दे से रिलेटेड, उनके साथ हमने do not यानी don't का use किया है।
जब हम किसी मेल या फीमेल की बात करते हैं, मेल के लिए ही का यूज़ होता है और फीमेल के लिए शी का यूज़ होता है। तो यानी जब हम ही और शी की बात करते हैं या किसी के नाम की बात करते हैं, जैसे राहुल, रिया, इस टाइप से, तो उन सब के साथ हम does का use करते हैं। चलिए इस एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। वो अपना काम रोज करता है। He does his work every day. वो हर शाम अपना होमवर्क करती है। She does her homework every evening. Rahul हर सुबह अपनी एक्सरसाइज करता है। Rahul does his exercise every morning. ये हुए हमारे पॉजिटिव सेंटेंसेस। नेगेटिव सेंटेंसेस में does की जगह does not का use होता है और does not की शॉर्ट फॉर्म होती है डजंट। चलिए इस एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। वह पढ़ाई नहीं करता। He doesn't study. वह नहीं खेलती है। She doesn't play. रिया पढ़ाई नहीं करती है। Riya doesn't study. सीखते हैं did का use. Did का use होता है पास्ट टेंस के लिए। इसमें एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है, चाहे मैं अपनी बात करूं या मैं हमारी बात करूं या मैं आपकी बात करूं या उनकी बात करूं, पास्ट टेंस में हर किसी के साथ हमें did लगा देना है। चलिए इसे एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। मैंने अपना काम किया। I did my work. हमने बहुत काम किया। We did a lot of work. Priya ने अपना काम समय पर किया। Priya did her work on time. तो अगर इस तरीके से पास्ट टेंस में कोई भी सेंटेंस आता है तो वहां पर I, we, you, they, he, she हर किसी के साथ हम did का use करेंगे। तो ये थे हमारे पॉजिटिव सेंटेंसेस। लेकिन नेगेटिव सेंटेंसेस में हम did की जगह did not का use करते हैं और did not की शॉर्ट फॉर्म होती है डिडंट। देखिए पास्ट टेंस में जब हम नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो वहाँ पे सब्जेक्ट के बाद did not का use होता है और जहाँ पर भी did not आएगा उसके साथ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और प्लस ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल के लिए मैंने अपना काम नहीं किया। I did not do my work या I didn't do my work. तो यहाँ पे हमने नेगेटिव सेंटेंस बनाया है और नेगेटिव सेंटेंस में did not का use होता है और did not के साथ हमेशा मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, इसलिए हमने did not के साथ do का use किया है।
उन्हें यह पसंद नहीं आया। They did not like it या they didn't like it. तो यहाँ पर भी हमने पास्ट टेंस में नेगेटिव सेंटेंस बनाया है, इसलिए हमने did not का use किया है और did not के साथ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, इसलिए हमने did not के साथ लाइक का use किया है। तो इस टाइप से पास्ट टेंस में कोई भी नेगेटिव सेंटेंस आएगा I, we, you, they, he, she से रिलेटेड, तो सबके साथ हम did not का use करेंगे और जहां पर भी did not आता है वहां पे हम मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा देंगे। तो सिंपल है। Do, does और did को हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं। तो जो क्वेश्चन के फॉर्म में जो सेंटेंसेस होते हैं या जो नेगेटिव सेंटेंसेस होते हैं उन्हें बनाने में भी इनका use होता है। चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला सेंटेंस है, तुम क्रिकेट खेलते हो। You play cricket. तो पहले इसे हम क्वेश्चन के फॉर्म में बनाएंगे, यानी इंटेरोगेटिव सेंटेंस के फॉर्म में बनाएंगे। तो ये बन जाएगा, क्या तुम क्रिकेट खेलते हो? Do you play cricket. अब इसे हम नेगेटिव सेंटेंस के फॉर्म में बनाएंगे तो ये बन जाएगा, तुम क्रिकेट नहीं खेलते हो। You don't play cricket. Next sentence है, वे नॉनवेज खाते हैं। They eat non-veg. अब इसे हमें पहले इंटेरोगेटिव सेंटेंस के फॉर्म में बनाना है, यानी क्वेश्चन के फॉर्म में बनाना है। तो ये बन जाएगा, क्या वो नॉनवेज खाते हैं? Do they eat non-veg. अब हम इसे नेगेटिव सेंटेंस की फॉर्म में बनाएंगे तो ये बन जाएगा, वे नॉनवेज नहीं खाते हैं। They don't eat non-veg. Next है, वह नाचती है, यानी she dances. इसे हम इंटेरोगेटिव सेंटेंस के फॉर्म में बनाएंगे तो ये बन जाएगा, क्या वह नाचती है, यानी does she dance. और इसे अगर हम नेगेटिव सेंटेंस की फॉर्म में बनाएंगे तो ये बन जाएगा कि वह नहीं नाचती है, यानी she does not dance या she doesn't dance. तो यहाँ पे आपने एक चीज नोट की होगी कि जब मैंने बोला कि वह नाचती है यानी she dances, तो वहां पे मैंने डांसेस में एस लगाया है। लेकिन जब मैंने बोला कि क्या वह नाचती है यानी does she dance, तो यहाँ पे मैंने डांस में एस नहीं लगाया है। तो उसका रीज़न ये है कि जब हम do, does और did को क्वेश्चन के फॉर्म में यूज़ करते हैं तो उसमें जो मेन वर्ब होता है, जैसे यहाँ पे है डांस, तो वो हम उसे उसके सिंपल फॉर्म में यूज़ करते हैं, यानी वहाँ पे एस नहीं लगाते हैं।
चलिए एक और एग्जाम्पल से इसे समझते हैं। वह अंग्रेजी बोलता है, यानी he speaks English. अगर इसे हमें इंटेरोगेटिव सेंटेंस की फॉर्म में बनाना है, यानी क्वेश्चन की फॉर्म में बनाना है, तो हम कहेंगे क्या वह अंग्रेजी बोलता है? Does he speak English? और अगर इसे हम नेगेटिव सेंटेंस की फॉर्म में बनाएंगे तो ये बन जाएगा वह अंग्रेजी नहीं बोलता है, यानी he does not speak English या he doesn't speak English. तो यहाँ पे हमने स्पीक में एस का यूज नहीं किया है। तो यहाँ पे हमारा मेन वर्ब है स्पीक, तो इसमें हमने इंटेरोगेटिव सेंटेंस में मेन वर्ब को उसके सिंपल फॉर्म में यूज किया है, यानी क्या वह अंग्रेजी बोलता है? Does he speak English? तो यहाँ पे स्पीक में हमने एस का यूज नहीं किया है। देखिए पास्ट टेंस में जब भी हम कोई इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं या कोई क्वेश्चन के फॉर्म में कोई सेंटेंस बनाते हैं तो वहाँ पे सबसे पहले did का use होता है और did के बाद सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और प्लस ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल के लिए उसने एक पत्र लिखा, he wrote a letter. तो इसे हमें पास्ट टेंस में इंटेरोगेटिव सेंटेंस की फॉर्म में बनाना है, तो ये बन जाएगा did he write a letter? देखिए पास्ट टेंस का इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पे सबसे पहले हमने did का use किया है और did के साथ हमने सब्जेक्ट लगाया है और प्लस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो एक बात आप नोट कर लीजिए कि जहां पर भी did का use होगा वहां पे हम मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म use करते हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल से इसे समझते हैं। प्रिया ने एक बिल्ली देखी, प्रिया सॉ अ कैट। तो इसे हमें पास्ट टेंस में इंटेरोगेटिव सेंटेंस में बनाना है, तो ये बन जाएगा did Priya see a cat. तो यहाँ पर भी हमने सबसे पहले did का use किया है और did के साथ हमने सब्जेक्ट लगाया है प्लस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म use की है। तो यहाँ पे खत्म होता है हमारा do, does और did का use. अब एक काम करते हैं, आपका एक टेस्ट लेते हैं, देखते हैं कि आपको कितना समझ में आया। क्या तुम अंग्रेजी बोलते हो? Dash you speak English. ये हमारा प्रेजेंट टेंस का इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। तो अब बताइए यहाँ पे क्या आएगा, सोचिए। मैंने आपको क्या बताया था कि जब भी कोई प्रेजेंट टेंस का इंटेरोगेटिव सेंटेंस आता है और आई, वी, यू, दे का use होता है तो वहां पे हम do का use करते हैं। तो ये बन जाएगा do you speak English.
क्या वह तुम्हारे बारे में कुछ जानती है? Dash she know anything about you. ये भी हमारा प्रेजेंट टेंस का इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। तो अब बताइए यहाँ पे क्या आएगा। मैंने बताया था आपको कि जब भी प्रेजेंट टेंस का इंटेरोगेटिव सेंटेंस आए और वहाँ पे ही, शी या किसी के नेम का यूज हो तो वहाँ पे हम does का use करते हैं। तो ये बन जाएगा does she know anything about you. क्या तुमने पढ़ाई की? Dash you study. ये पास्ट टेंस का इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। अब बताइए यहाँ पे क्या आएगा। मैंने बताया था आपको जब भी पास्ट टेंस का इंटेरोगेटिव सेंटेंस आएगा तो वहां पे I, we, you, they, he, she हर किसी के साथ हम did का use करेंगे। तो ये बन जाएगा did you study. क्या वह मेहनत करता है? Dash he work hard. क्या तुम भारत में रहते हो? Dash you live in India. क्या उसने मुझे बुलाया? Dash she call me. ये तीन सेंटेंसेस आपके होमवर्क हैं, तो जल्दी जल्दी कमेंट करके इनके आंसर्स बताओ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और हाँ, सभी के साथ वीडियो को शेयर जरूर करना जिससे कि बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.